नमस्कार। कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी। प्रश्नावली 14.3 का प्रश्न 6 हम करने जा रहे हैं। एक स्थानीय टेलीफोन निर्देशिका से 100 कुल नाम लिए गए और उनमें प्रयुक्त अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों की संख्या का निम्नलिखित बारंबारता बंटन प्राप्त हुआ। अक्षरों की संख्या और कुल नामों की संख्या। एक से चार अक्षरों वाले कितने कुल नाम थे? छह। चार से सात अक्षरों वाले कितने कुल नाम थे? तीस। सात से दस अक्षरों वाले कितने कुल नाम थे? चालीस। इस प्रकार से यह सारणी हमें दी गई है। कुल नामों में माध्यक अक्षरों की संख्या ज्ञात कीजिए। कुल नामों में माध्य अक्षरों की संख्या ज्ञात कीजिए। साथ ही कुल नामों का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो बच्चों, इस प्रश्न में आपको माध्य, माध्यक और बहुलक तीनों ज्ञात करने हैं। बच्चों, माध्य और बहुलक आप 14.1 और 14.2 में पहले ही सीख चुके हैं, इसलिए वो आप स्वयं कीजिएगा। हम आपको इस वीडियो में केवल माध्यक निकालना सिखाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं। मैं दोबारा बता दूँ, माध्य और बहुलक आपने स्वयं करना है। हमें जो सारणी दी गई थी हमने उसे यहाँ लिखा है। सबसे पहला स्टेप है संचयी बारंबारता लिखना। तो आइए देखें, सबसे पहले खाने में जो बारंबारता में सबसे ऊपर है वही संचयी बारंबारता में सबसे ऊपर होता है। तो शून्य प्लस छह बराबर छह। अब छह में तीस प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा छत्तीस और छत्तीस में चालीस प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा छिहत्तर और छिहत्तर में सोलह प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा बानवे, बानवे में चार प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा छियानवे और छियानवे में चार प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा सौ। तो देखा आपने, संचयी बारंबारता ज्ञात करना बहुत ही सरल है। इसके पश्चात अगला स्टेप है n बटा दो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कुल नामों की संख्या है सौ, यानी n है सौ, तो n बटा दो हो जाएगा। सौ को दो से भाग कर दीजिए तो सौ को दो से भाग करने पर प्राप्त होगा पचास। तो आइए हम संचयी बारंबारता में 50 ढूंढे, पहले खाने में है 6, हमें चाहिए 50, इसलिए अगले खाने में जाना पड़ेगा। अगले खाने में है केवल 36 तक, इसलिए और आगे जाना पड़ेगा, और अगले खाने में है 76 तक। इसका मतलब जो हमारा 50 होगा वो हमें इसी वर्ग में मिलेगा। इसका अर्थ है कि हमारा माध्यक वर्ग है 7 से 10, हमारा माध्यक वर्ग है 7 से 10। इसके अनुसार माध्यक वर्ग की निम्न सीमा यानी L बराबर होगी 7 के। माध्यक वर्ग से पिछले वर्ग की संचयी बारंबारता यानी CF बराबर होगी 36 के, और माध्यक वर्ग की बारंबारता यानी F बराबर होगी 40 के। H ज्ञात करने के लिए हम किसी भी वर्ग की ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस करेंगे तो 10 में से 7 माइनस करने पर हमें ज्ञात होगा, हमें प्राप्त होगा 3। इन वैल्यूज को हम माध्यक के सूत्र में भरते हैं। देखिए L की जगह हमने भरा है 7 प्लस n बटा दो की जगह 50, आगे है माइनस सी एफ की जगह हमने भरा है 36 बटा F की जगह हमने भरा है 40 गुना H की जगह हमने भरा है 3, क्योंकि ये वैल्यूज हम पहले ही निकाल चुके हैं। देखिए बच्चों, अगले स्टेप में 7 प्लस 50 में से 36 माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा 14, नीचे है बटा 40 गुना 3। अगले स्टेप में देखिए 7 ऐसे का ऐसा ही रहेगा, 14 को 3 से गुना करेंगे तो 14 तीय बयालीस, और 42 को यदि 40 से भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा एक दशमलव शून्य पांच। तो अगले स्टेप में बच्चों 7 प्लस एक दशमलव शून्य पांच, सात में एक प्लस किया आठ, तो आठ दशमलव शून्य पांच हमें माध्यक प्राप्त होगा। तो इस विधि से हमने माध्यक किया है और हमारा माध्यक आया है आठ दशमलव शून्य पांच। इसका मतलब उपरोक्त आंकड़ों का माध्यक हमें ज्ञात हुआ है आठ दशमलव शून्य पांच। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से माध्यक तो आपको समझ आ गया होगा। इस प्रश्न के लिए माध्य और बहुलक आपने स्वयं ज्ञात करना है। धन्यवाद।